पैदाशी से जब you know we've we've heard their stories हम उनकी कहानिया सुनके बड़े हुएं तो जब ऐसे कैरेक्टर्स करने के लिए when you have an opportunity हम बस memory lane में चले जाते हैं नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का हमारी YouTube चेनल पे तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता चली ही चुका होगा कि वारुटू में हमें साउथ के सुपर स्टार जूनियर एंटियार देखने को मिलने वाले हैं रितिक क्रोशन के साथ स्क्रीन शेयर करते हुए और अब दोस्तों इसी चीज़ को लेकर खुद बखुद एंटियार का अफिशल स्टेटमेंट आ चुका है तो आखिरकार उन्होंने वारुटू के बारे में क्या कहा है रितिक क्रोशन के बारे में क्या कहा है पूरी जयनकर हम आप लोगों को इस वीडियो में देंगे इसलिए दोस्तों वीडियो में अंते तक बनी रहेगा और साथ इसलिए दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कीजिगा और चैनल को सब्सकाइब भी कल लीजिगा इससे आपको हमारी इस तरह की लेटेस्ट अपडेट्स असान से मिलती रहेंगी तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि वार के फर्स्ट पार्ट मेमरी ती क्रोशन के साथ टाइगर स्रॉफ देखने को मिले थे और ये फिल्म सुपर डुपर हिट होई थी क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के डिरेक्टर थे तो चले दोस्तों बाते में मुद्र पर भी न किसी देरी के जूनियर नटियार के स्टेटमेंट पर की आखिरकार उन्होंने वारटू के बारे में क्या कहा है तो दोस्तों जूनियर नटियार ने अपने ओफिशल ट्विटर हेंडल पर ट्वीट करते हुए लिखा है मैं रितिक रोसन सर का बहुत बड़ा फैन हूँ उनकी एक्टिंग उनके एक्सेंस और उनके डांस ने मुझे हमेशा इंप्रेस किया है जब मुझे वाल टू आफर हुई थी तो मैंने बीना कुछ सोचे समझे फिल्म को साइन कर लिया था क्यू प्रृश्वाब